तो आप सभी का स्वागत हमारी Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके भी फ़ोन में कैमरा एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा, कोई वीडियो अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हो, video record nahi ho raha hai, ब्लैक स्क्रीन आता है या फिर कैमरा एप्लीकेशन ओपन होने के बाद तुरंत क्रैश हो जाता है, अगर इस तरीके के अगर आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो इनको दोस्तों आप कैसे सही करोगे, आज के इस video में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दो तरीके बताऊंगा। पहला आपको बताऊंगा कि आप अगर अपने फ़ोन की सेटिंग्स से अगर कोई प्रॉब्लम हुआ तो उसे आप कैसे फिक्स करोगे। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम नहीं सही होता तो आपको फिर क्या करना है वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम चलते हैं अपने फ़ोन की सेटिंग में कुछ इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद आपको इस तरीके से देखना होगा, ऐप मैनेजमेंट के नाम से मेरे फ़ोन में अभी ये ऑप्शन दिया जा रहा है। आपके फ़ोन में हो सकता है ऐप मैनेजर हो या फिर सिर्फ ऐप हो। इस तरीके से आपको यहाँ पर मिलेगा एक ऑप्शन, इस पर क्लिक करना, ऐप लिस्ट पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप आ जाओगे जहाँ पे आपके फ़ोन के सभी एप्लीकेशन होते हैं, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको कैमरा एप्लीकेशन ढूंढना है कहाँ पर है, ठीक है, जो इस समय करंट में आपका जिस एप्लीकेशन में प्रॉब्लम आ रहा है। जैसे कि हमने यहाँ पे कैमरा एप्लीकेशन ढूंढ लिया है, अब हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, ये ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद कैमरा का जो पूरा सेटिंग्स है वो यहाँ से हम कर सकते हैं, ठीक है। सब सबसे पहले आपको यहाँ पे देखना है कि इसमें आपने परमिशन सब दे रखा है या फिर नहीं। अगर कोई परमिशन नहीं दिया हो तो इस पर क्लिक करके अलाउ पे क्लिक करके यहाँ पर आपको इसे परमिशन दे देना है, अलाउ कर देना है, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद अब आपको देखना है जाकर के कि ये वर्क कर रहा है या फिर नहीं। अगर ये फिर भी काम नहीं करता है तो आपको करना है कि यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आ जाना है स्टोरेज एंड कैच के अंदर और यहाँ पर क्लियर कैच कर देना है पहले, और उसके बाद फिर से आपको ट्राई करना। अगर नहीं चलता एप्लीकेशन तो आपको लास्ट में यहाँ पर एक आपको एक बटन मिलेगा क्लियर स्टोरेज का, अब आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे आप इतना करोगे उसके बाद दोस्तों आपका जो कैमरा एप्लीकेशन है उसका जितना भी सेटिंग्स आपने किया होगा वो सब रीसेट हो जाएगा और यहाँ पर आपका कैमरा एप्लीकेशन बिल्कुल जैसे आपने नया फ़ोन लिया था उस समय ओपन किया था वैसे ही दोस्तों यहाँ पर आपका कैमरा एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर ओपन करके दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पर आप दोस्तों देखोगे कुछ इस तरीके से कैमरा एप्लीकेशन हमारा ओपन हो चुका है और यहाँ पर अगर आप सेटिंग्स में आएंगे तो सेटिंग्स में सब बाय डिफ़ॉल्ट में सेटिंग्स हो गई हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर जब हम फ़ोन लेते हैं उस समय जैसी सेटिंग्स मिलती हैं वैसे आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। अगर आपका फिर भी ना हो तो यहाँ पर री रिस्टोर डिफ़ॉल्ट्स लिखा हुआ है, तो इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक डिफ़ॉल्ट वाली सेटिंग्स आ जाएंगी, ठीक है। अगर आप क्लियर डेटा नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ से भी कर सकते हो।
अगर दोस्तों आपका प्रॉब्लम अभी भी नहीं सही हुआ है तो दोस्तों आपको यहाँ पर ये जो मैं एप्लीकेशन डाउनलोड करके रखा हूँ कैमरा वाला, इसको आपको दोस्तों डाउनलोड करना होगा। इसका जो लिंक है वो मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लीजिएगा। और यहाँ पे दोस्तों आपका फ़ोटो भी क्लिक होगा और अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हो तो वीडियो भी रिकॉर्ड कर पाओगे। यहाँ पर आप जैसे देख सकते हो वीडियो रिकॉर्ड करने का भी ऑप्शन हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपके फ़ोन का जो कैमरा एप्लीकेशन है वो अगर वर्क नहीं कर रहा है तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको दो तरीके बताए, दोनों में से कोई ना कोई आपके काम आ जाएगा। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सही नहीं हुआ है तो कमेंट करके आप मुझे बता सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो।